नमस्कार, ताप्ती अर्जुन मीडिया में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं बैतूल जिले की प्रमुख खबरें। बैतूल जिले की लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे YouTube channel Tapti Arjun को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बैतूल ग्राम दनोरा के पास सड़क दुर्घटना में घायल हुआ युवक, इलाज के लिए 108 एम्बुलेंस की मदद से जिला अस्पताल लाया गया। बैतूल ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले ग्राम दनोरा के पास देर शाम कल तकरीबन 7 बजे के आसपास एक युवक सड़क दुर्घटना में घायल हो गया, जिसके बाद उसे इलाज के लिए 108 एम्बुलेंस की सहायता से जिला अस्पताल लाया गया। बताया जा रहा है कि युवक मोड़ी गांव का निवासी है और दूध का धंधा करता है। युवक का नाम हरिओम दरवई है। बैतूल से तकरीबन 6:30 बजे अपने गांव मोड़ी के लिए निकला था, लेकिन रास्ते में धनोरा के पास अचानक किसी को बचाने के चक्कर में इसकी बाइक अनियंत्रित होकर पलट गई, जिसके बाद युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। बैतूल ग्राम साई खंडारा में बैलों के झुंड ने बुजुर्ग को मारकर किया घायल, बुजुर्ग को लाया गया जिला अस्पताल। बैतूल 19 जुलाई बैतूल ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले ग्राम साई खंडारा में कल दोपहर तकरीबन 2 बजे एक बुजुर्ग को बैलों के झुंड ने मार दिया, जिसके बाद बुजुर्ग को 108 एम्बुलेंस के जरिए जिला अस्पताल इलाज के लिए लाया गया है। बताया जा रहा है कि बुजुर्ग खेत की ओर जा रहा था, तभी सामने से आ रहे बैलों के झुंड ने उसे मारकर घायल कर दिया। डॉक्टर ने बताया कि इस घटना में बुजुर्ग के हाथ की हड्डी टूट चुकी है, जिसका उपचार अस्पताल में लगातार किया जा रहा है। मस्जिद के इमाम की अनुपस्थिति में ईद को लेकर हुई शांति समिति की बैठक। मुलताई ईद के त्यौहार को लेकर प्रशासन ने सोमवार को शांति समिति की बैठक आयोजित की थी, लेकिन बैठक में मस्जिदों के इमाम अनुपस्थित रहे। इस स्थिति में बैठक का आयोजन औपचारिक बनकर रह गया। नगर पालिका के सभाकक्ष में आयोजित बैठक में एसडीएम हरसिमरनप्रीत कौर ने कहा कि ईद पर घर में रहकर ही नमाज पढ़ी जाए। कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए मस्जिदों में भीड़ न की जाए। भीड़ वाले कोई भी सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित नहीं किए जाए। साथ ही इस संबंध में मस्जिद से अनाउंसमेंट कर नमाज के लिए मस्जिद में एकत्रित न होने की अपील भी की जाए। बैठक में गुरु पूर्णिमा पर भीड़ वाले कार्यक्रम आयोजित न करने के भी निर्देश एसडीएम ने दिए। बैठक में एसडीओपी नम्रता सोंदिया, तहसीलदार सुधीर जैन सहित नगर पालिका सीएमओ और मुलताई नगर के गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। मुलताई गांधीवाड़ में जुआ खेलते हुए जुआरियों को पुलिस ने रंगे हाथों पकड़ा, जब्त किए 1880 रुपए और ताश के 52 पत्ते।
मुलताई नगर में रविवार को देर रात पुलिस ने Gandhi ward mutton market Hanuman मंदिर के पास जुआ खेलते हुए 6 लोगों को रंगे हाथों पकड़ा है। इस संबंध में मुलताई थाना प्रभारी सुरेश सोलंकी ने बताया कि कस्बा भ्रमण के दौरान मुखबिर से सूचना मिली थी कि मटन मार्केट के पास कुछ लोगों द्वारा जुआ खेला जा रहा है। सूचना मिलने पर पुलिस द्वारा अलग अलग 3 टीमें बनाकर दबिश दी गई। दबिश में जुआ खेलते हुए 6 जुआरियों को रंगे हाथों पकड़ा गया है। पुलिस ने जुआरियों के पास से कुल 1880 रुपये और ताश के 52 पत्ते जब्त किए। सोमवार को जुआरियों के खिलाफ पुलिस ने जुआ एक्ट के तहत मामला पंजीबद्ध किया है। मुलताई मलोल खापा गांव में एक युवती को सांप ने काटा, जिला अस्पताल में कराया गया भर्ती। मामला मुलताई थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम मलोल खापा का है, जहां पर कल दोपहर 2 बजे के आसपास एक युवती घर में कोई काम कर रही थी, तभी अचानक उसको एक जहरीले सांप ने काट लिया, जिसके बाद परिजनों द्वारा 108 के माध्यम से उसे मुलताई के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लेकर जाया गया, जहां गंभीर होने के चलते उसे तकरीबन 4 बजे जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया। फिलहाल युवती का जिला अस्पताल में इलाज जारी है। प्रभातपट्टन ग्राम इटावा में टारगेट के अनुसार 200 लोगों को वैक्सीन सेंटर पर लगाई गई वैक्सीन। प्रभातपट्टन के अंतर्गत आने वाले ग्राम इटावा में कल कोरोना वैक्सीन सेंटर बनाया गया था, जहां 200 लोगों को वैक्सीन लगाने का टारगेट दिया गया था, जिसके बाद 200 से अधिक संख्या में लोग आ गए थे, जिसके बाद सोशल डिस्टेंसिंग के साथ उन्हें बैठाया गया और वैक्सीन लगाया गया। वैक्सीन के टीके में टारगेट के अनुसार 200 लोगों को यहाँ पर टीका लगा है। आमला थाना परिसर में बकरा ईद पर्व को लेकर शांति समिति की बैठक हुई आयोजित, तहसीलदार रहे उपस्थित। आमला थाना परिसर में 19 जुलाई दिन सोमवार को दोपहर 12 बजे के आसपास बकरा ईद पर्व को लेकर शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में आमला के तहसीलदार और अन्य प्रशासनिक अधिकारी, जनप्रतिनिधि, व्यापारी और गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। बैठक में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए ईद के त्यौहार को घरों में ही मनाने का निर्णय लिया गया। आमला बोरीखुर्द गांव में कोविड टीकाकरण सेंटर पर वैक्सीन लगाने को लेकर लोगों ने किया हंगामा, पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दी समझाइश। आमला के बोरीखुर्द गांव में कल सोमवार को दोपहर 12 बजे के आसपास लोगों ने वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन लगाने को लेकर हंगामा शुरू कर दिया और अभद्रता की, जिसके बाद पंचायत सचिव द्वारा इसकी सूचना पुलिस को दी गई और पुलिस को मौके पर बुलाया गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लोगों को समझाइश दी, साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने और मास्क पहनने की भी समझाइश दी। घोड़ाडोंगरी सारणी के वार्ड क्रमांक 24 और 25 के वार्डवासियों ने बिजली कनेक्शन देने की मांग को लेकर सोमवार को नगर पालिका कार्यालय का किया घेराव।
सारणी के वार्ड क्रमांक 24 और 25 के वार्डवासियों ने सोमवार को दोपहर में बिजली कनेक्शन देने की मांग को लेकर स्थानीय नगरपालिका कार्यालय का घेराव किया। साथ ही नगरपालिका के सीएमओ को अपनी समस्याओं से अवगत कराया। वार्डवासियों ने चर्चा में बताया कि बिजली सब स्टेशन स्थापित होने के बाद भी आज तक उन्हें बिजली कनेक्शन नहीं मिल पाया है, जिसके चलते वार्डवासी परेशान हैं और इसी के चलते उन्होंने नगरपालिका कार्यालय का घेराव कर बिजली कनेक्शन देने की मांग रखी है। भैंसदई बालक उत्कृष्ट विद्यालय में दिव्यांग बच्चों को जनप्रतिनिधियों ने दिव्यांग उपकरण किए वितरित। भैंसदई में 19 जुलाई दिन सोमवार को दोपहर 2 बजे के आसपास जनप्रतिनिधियों ने दिव्यांग उपकरण वितरित करने का कार्य जनपद शिक्षा केंद्र में किया। इस मौके पर भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष प्रदीप सिंह किलेदार, अनिल सिंह ठाकुर, वरिष्ठ भाजपा नेता सुरेश पाल सहित अन्य भाजपा नेता और बड़ी संख्या में जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। भैंसदई सहित आसपास के क्षेत्रों में दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक हुई रिमझिम बारिश, किसान दिखे खुश, फसलों को होगा लाभ। भैंसदई में पिछले कई दिनों से बारिश नहीं होने के चलते लोग गर्मी से परेशान रहे, जिसके बाद कल दोपहर 12 बजे से 2 बजे के आसपास हल्की रिमझिम बारिश हुई, जिससे किसानों को सोयाबीन की फसलों में भी फायदा होगा, जिसके चलते किसान खुश नजर आए। भैंसदई वैक्सीनेशन सेंटर पर लगी लोगों की भीड़, थाना प्रभारी ने मौके पर पहुंचकर संभाली वैक्सीनेशन सेंटर की स्थिति। सोमवार को भैंसदई के वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन लगाने वाले लोगों की भीड़ काफ़ी संख्या में देखने को मिली, जिसके बाद हालत बिगड़ने पर थाना प्रभारी तरन्नुम खान मौके पर पहुंची और उन्होंने हालात को संभाला और बारी बारी से सभी लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए प्रेरित किया। साथ ही सभी को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने और मास्क लगाने की अपील करी। भैंसदई वार्ड क्रमांक 11 में फॉल्ट होने से 1 घंटे तक बिजली की सप्लाई रही बंद, विद्युत कर्मियों ने बिजली फॉल्ट को सुधारा। भैंसदई में वार्ड क्रमांक 11 में सोमवार को सुबह 7 बजे बिजली की सप्लाई में फॉल्ट हो जाने के चलते 1 घंटे बिजली सप्लाई बंद रही, जिसके बाद विद्युत विभाग के कर्मचारियों ने वार्ड क्रमांक 11 के विद्युत पोल पर पहुंचकर फॉल्ट को सुधारने का कार्य किया। विद्युत में फॉल्ट होने की शिकायत लोगों द्वारा विद्युत विभाग में की गई थी। बैतूल जिला पुलिस कर रही है ग्रामीण स्तर पर ग्रामीणों को जागरूक। बैतूल पुलिस अधीक्षक सिमाला प्रसाद के दिशा निर्देशन में जन जागरूकता अभियान और सामुदायिक पुलिसिंग को बढ़ावा देने हेतु थाना बीजादेही के ग्राम बरजोरपुर में हेल्पलाइन, साइबर अपराध, OLX fraud, Facebook fraud, bank fraud, mobile internet के उपयोग, बैंक खाते के उपयोग में सावधानी बरतने के बारे में, आसपास में नो सुसाइड, आत्महत्या के कारण बचाव और हेल्पलाइन को समझाया गया।
सारणी वार्ड क्रमांक 10 में मुर्गे रखने की झोपड़ी में धामन सांप निकलने से मचा हड़कंप, सर्पमित्र ने मौके पर पहुंचकर किया रेस्क्यू। घोड़ाडोंगरी के अंतर्गत आने वाली सारणी के वार्ड क्रमांक 10 में सोमवार की सुबह तकरीबन 10 बजे मुर्गा रखने की एक झोपड़ी में करीबन 7 फीट का धामन सांप निकला, जिसके बाद खेत में हड़कंप मच गया। झोपड़ी के मालिक ने मामले की जानकारी सर्प मित्र आदिल खान को दी। आदिल खान ने मौके पर पहुंचकर धामन सांप का रेस्क्यू किया और इसको पकड़कर बाद में जंगल में छोड़ दिया। शाहपुर ब्लॉक के पंचायत और ग्रामीण विकास के कर्मचारी कल तहसीलदार और सीईओ को ज्ञापन सौंपकर 2 दिन के सामूहिक अवकाश पर गए। शाहपुर ब्लॉक के पंचायत और ग्रामीण विकास के कर्मचारी सोमवार को तहसीलदार और सीईओ को ज्ञापन सौंपकर 2 दिन के सामूहिक अवकाश पर चले गए। वहीं मांगे पूरी नहीं होने पर 22 जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की चेतावनी दी है। संघ के अध्यक्ष राजू पंडागरे ने बताया कि पंचायत और ग्रामीण विकास के कर्मचारी कल से 2 दिन के सामूहिक अवकाश पर है और इसको लेकर उन्होंने जनपद सीईओ और तहसीलदार को ज्ञापन भी सौंपा है। यदि उनकी मांगों पर विचार नहीं किया जाता तो 22 जुलाई से सभी कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। घोड़ाडोंगरी सालीढाना गांव में पेट्रोल डालकर दंपत्ति को जलाने वाले तांत्रिक को पुलिस ने सोमवार को किया गिरफ्तार। घोड़ाडोंगरी के ग्राम सालीढाना में पेट्रोल डालकर दंपत्ति को जलाने वाले तांत्रिक को पुलिस ने सोमवार को 12 घंटे के अंदर गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के द्वारा पूछताछ में आरोपी मोतीनाथ बाबा ने बताया कि गुरु बहन रामबाई को मकान सुधारने के लिए उसके द्वारा 11,000 रुपए दिए गए थे, जो कि वापस मांगने पर रामराव दुर्वे द्वारा गोली मारने की धमकी दी गई, जिसके बाद उसने गुस्से में आकर रात्रि में सोते समय दोनों पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी। उक्त घटना को अंजाम देते हुए आरोपी मोतीनाथ बाबा का हाथ भी जल गया था। भीमपुर धामनिया सचिव पर कार्रवाई की मांग को लेकर भीमपुर में जयस संगठन ने किया प्रदर्शन, सीईओ को सौंपा ज्ञापन। भीमपुर में जयस संगठन के कार्यकर्ताओं द्वारा तहसीलदार, चौकी प्रभारी और सीईओ को दिनांक 19 जुलाई दिन सोमवार को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन में भीमपुर में पदस्थ कर्मचारी को हटाने और झूठी शिकायतकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग रखी गई। इस संबंध में जयस संगठन के कार्यकर्ताओं ने इकट्ठा होकर नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। आठनेर बिरसा मुंडा क्रांति दल ने राज्यपाल के नाम तहसीलदार को सौंपा ज्ञापन, 9 अगस्त को अवकाश घोषित करने की रखी मांग। आठनेर में कल दोपहर 2 बजे बिरसा मुंडा क्रांति दल प्रदेश अध्यक्ष के आह्वान पर आदिवासी समाज के द्वारा 9 अगस्त विश्व आदिवासी दिवस पर अवकाश घोषित करने को लेकर मध्य प्रदेश के महामहिम राज्यपाल के नाम आठनेर के तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा गया। बिरसा मुंडा क्रांति दल के सदस्यों ने 9 अगस्त को प्रदेश में सामूहिक अवकाश घोषित करने की मांग रखी।
बैतूल पंचायत कर्मियों ने विभिन्न मांगे नहीं माने जाने पर हड़ताल की दी चेतावनी, बैतूल जनपद सीईओ को सौंपा ज्ञापन। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के नवगठित संयुक्त मोर्चा के तत्वाधान में अपनी जायज मांगों को लेकर 19 जुलाई दिन सोमवार को सामूहिक अवकाश पर जाने के लिए और 22 जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की चेतावनी को लेकर जनपद सीईओ को ज्ञापन सौंपा गया। आठनेर पिकअप वाहन दुर्घटना मामले में आठनेर पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज कर की वाहन जब्ती की कार्रवाई। आठनेर थाना क्षेत्र के अंतर्गत 18 जुलाई को एक वाहन दुर्घटना के मामले में दो व्यक्तियों की मौत के बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर वाहन जब्ती की कार्रवाई की है। 19 जुलाई की शाम 6 बजे को प्रधान आरक्षक के द्वारा मामले में जानकारी देते हुए बताया गया कि पुलिस ने इस मामले में प्रकरण दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। तो ये थी बैतूल जिले की प्रमुख खबरें। ऐसी खबरों को लगातार पाने के लिए आप हमारे YouTube channel Tapti Arjun को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। अपने आसपास की घटनाओं, खबरों और परेशानियों को हम तक पहुंचाने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं नई खबरों के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।